नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। बांग्लादेश में सरकार विरोधी प्रदर्शन देखा गया। Sheikh Hasina के इस्तीफा देते ही कट्टरपंथियों ने इस प्रदर्शन को हाईजैक कर लिया और ये कब हिंदू विरोधी प्रदर्शन बन गया पता ही नहीं चला। बांग्लादेश में हिंदुओं की दुकानें, मकानों और मंदिरों पर हमला किया गया। 5 अगस्त से शुरू हुई इस हिंसा में सैकड़ों हिंदुओं ने अपनी जान गंवा दी। वहीं Sheikh Hasina के देश छोड़ने के बाद वहां अंतरिम सरकार का गठन हुआ और नोबेल पुरस्कार विजेता मुहम्मद यूनुस के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन हुआ। अंतरिम सरकार पूरे देश में सामान्य स्थिति वापस लौटने की कोशिश कर रही है। इस बीच बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के सलाहकार मुहम्मद यूनुस मंगलवार को ढाकेश्वरी मंदिर पहुंचे। उन्होंने यहां पहुंचकर हिंदू समुदाय के लोगों से मुलाकात की, जिसकी कुछ तस्वीरें भी सामने आई हैं। वहीं इस दौरान छात्रों ने मुहम्मद यूनुस के सामने 8 सूत्रीय मांगे रखी। देखिए पूरी रिपोर्ट। बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ हिंसा के मामलों के बीच ढाका से बड़ी खबर आई है। बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के सलाहकार मुहम्मद यूनुस मंगलवार को ढाका स्थित ढाकेश्वरी मंदिर पहुंचे हैं। इस दौरान बांग्लादेश सरकार के प्रमुख सलाहकार मुहम्मद यूनुस ने कहा कि अंतरिम सरकार के प्राइम गोल मानवाधिकार को बहाल करना है और सभी के लिए फ्रीडम ऑफ स्पीच को तय करना है। उन्होंने ढाका में ढाकेश्वर नेशनल टेम्पल में विजिट के बाद कहा कि हमें मानवाधिकार और फ्रीडम ऑफ स्पीच लागू करना है और ये हमारा मुख्य उद्देश्य है। बता दें कि मुहम्मद यूनुस ने ऐसे समय पर हिंदू मंदिर का दौरा किया जब बांग्लादेश में बीते कुछ दिनों से हिंदुओं पर हमले बढ़े हैं। मुहम्मद यूनुस ने ढाकेश्वरी मंदिर में कहा कि देश को संकट की स्थिति से बाहर निकालने के लिए लोगों को बांटने की बजाय उन्हें एकजुट करना चाहिए। इस तरह के चुनौतीपूर्ण समय में सभी को धैर्य के साथ रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम ऐसा बांग्लादेश बनाना चाहते हैं जो एक परिवार की तरह हो और परिवार के भीतर भेदभाव और झगड़े का सवाल ही नहीं उठता। हम सभी बांग्लादेश के लोग हैं, हम सभी को ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि हम यहाँ शांति से रह सकें। जाहिर है 1971 में पाकिस्तान के अस्तित्व से अलग होकर नए राष्ट्र के रूप में उभरे बांग्लादेश का इतिहास ही विद्रोह और रक्तपात से पटा पड़ा है। Sheikh Hasina के देश छोड़ने के बाद वहां हिंसा और बढ़ गई है, जिसका खामियाजा वहां के रहने वाले हिंदुओं को उठाना पड़ रहा है। एक एक करके हिंदुओं को बेरहमी से मारा जा रहा है, उनके घरों को तोड़ा जा रहा है। इस समय पूरा बांग्लादेश हिंसा की आग में झुलस रहा है। हर तरफ मौत का मंजर नजर आ रहा है। देश में हुए हिंसा के निशा बता रहे हैं कि बांग्लादेश के छात्रों में आरक्षण को लेकर कितना आक्रोश है। ऐसे में अंतरिम सरकार को सबसे पहले इस हिंसा की आग को शांत करने की जरूरत है और हिंदुओं की सुरक्षा के लिए कड़े कदम उठाने की जरूरत है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.